नवस्कार में हुश्वानी विहारी नियूस में आपका स्वागत है खबरों के और बठने से पहले एक नजर सुर्खियों पर सावन में भगवान शिब की 108 मीटर उटा प्रतीमा बना आकर्शन का केंथ राज्य के सभी सरकारी कर्मियों का रखा जाएगा ऑनलाइन रिकॉर्ट बीजेपे ज़दियों के बीच तना तनी को लेकर बोले राज़त सांसर आरसीपी सी ने नितिश कुमार पर किया कड़ा पलटवार भारत को आखरी मैच जिताने के बाद कप्तान हार्दि का बड़ा वयान अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के और विस्तार से सावन में भगवान शिब की 108 मीटर उचा प्रतिमा बना आकर्शन का केंथ आज सावन महीने का आखरी सुमवार है जो की भगवान शिब के भक्तों के लिए विश्री समात्वर रखता है आज भारी संख्या में स्ट्रा धालों की भीर परदेश के छोटे बड़े शिवाले उपर देखने को मिली वही इस सावन बिहार के सासाराम जिले में भगवान शिब की विश्री स्परतिमा ने सभी का ध्यान अपनी और आकर्सित कर लिया इस परतिमा को देखने के लिए आपको अपना सिर पूरी तरीके से उठाना होगा क्योंकि इस परतिमा की उचा इसामानने नहीं है जी हां 108 फिट इस उची इस शिब परतिमा का निर्मान रोतास के जीला मुख्याल सासाराम और डेहरी मार्ग में किया गया है महायोगी पाइलच बावा आश्रम में बनाये गए इस विशाल का इस शिब परतिमा के सावन में बड़ी संख्या में लोग पूजा करने के लिए पहुच रहे हैं राजुग में काम करने वाले सभी सरकारी कर्मियों का रिकॉड अब ऑनलाइन रखा जाएगा इससे संबंधित HRMS Human Resource Management System पर नाली लागो होने जा रही है अगस्त महीने के अंद तक इसका पहला फेज़ शुरू हो जायाएगा इसमें सभी कर्मियों का अगस्त महीने का पेल रोल बनाने की प्रकिरिया शुरू करनी के तयारी चल रही है मालूम हो कि अब तक कर्मियों का वेतन CFMS, Comprehensive Finance Management System के माध्यम से सीधे ट्रेजरी से बनता था अब HRMS सिस्टम से वेतन बहत्ता इंक्रीमेंट छुट्टी से लेकर पूरी सर्विस बुक तक ऑनलाइन हो जाएगी वहीं इस प्रनाली का दूसरा फेज तोजर तेज के पहले या दूसरे महिने तक शुरू हो जाएगा विकास मेत्र पर बहाली नहीं होने के बाद जुनता दर्वार में फर्याद लेकर पहुंचा युवक अगस्त महिने की दूसरी सुमवार को मुख्यमंतरी का जुनता दर्वार लगा जहां उन्होंने आजू सिक्षा स्वास्त समाज कल्यान विभाग समित अन्य विभागों से जुरे फर्याद सुन अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिये इस बीच एक युवक ने सीयम नितिश्ट से कहा कि अहरता होने के बाद भी विभास मित्र में बहाली नहीं हुई दूसरे लोगों की बहाली कर ली गई इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि विकास मित्र की बहाली तो काफी पहले हुई है अभी आप समस्या लेकर क्यों आये हैं इस पर फर्यादी ने कहा कि हम योग यह हैं विकास मित्र के लिए इसके बाद मुख्यमंत्री ने मंत्री को फोन लगा कर कहा कि बेगुसराय का एक अब असपतालों में मरीजों को मिलेगा हैंड मरीज के लिए अलग ड्रेश कोड होगा और इसकी विवस्था दो से तीन महिने के अंदर की जाएगी खास बात या है कि उन्हें हैंड लूम से बने वस्त्र दिये जाएंगे दरसर राष्ट्री हस्त करगा दिवस की मौके पर मुख्यमंत्री सचवाले इस्थित समवात कक्ष में आयुजित कारेकरम में स्वास्त मंत्री मंगल पांजों ने इस बात की जानकारी दी है स्वास्त मंत्री ने कहा कि आने वाले समय में अस्पतालों के लिए बुनकरों से सतरंगी चादर खरीदे जाने के संख्या बढ़ेगी इसके लिए बुनकर सहगारी समीती से प्रस्ताव भी आया था शिग्र ही अभिया विवस्ता बनेगी यही नहीं सतरंगी चादरों की खरी कहीं बाट की समस्या, लोग इन दिस्थीतियों से बूरी तरह से परेशान हैं, वहीं आज की बात करें तो सुबह से सूरज की तपेशने राज़ानी पटना से दक्षिन बिहार के अधिकांस्टों शेत्रों में अपना प्रकोप बनाये रखा, हालांकी मौसम विभाग में हाथ लगी बड़ी सफलता, शराब के धंदों में सनलिप्त और शराब का सेवन करने वाले लोगों पर पुलिस लगातार छापे मारी कर रही है, वही हाली में सारन जिले में जहरीली शराब पेने से कई लोगों की जान चली गई है, इसके बाद भी हार पुलिस और भी हाथ लगी परशासन ने जिले में 90,000 लीटर शराब के साथ कुल 60 लोगों को गिरफतार कर लिया है, सभी शराब के धंदों में सनलिप्त लोगों को पुलिस ने मजिस्टरिस्ट के सामने पेश करने के बाद सिवान जेल भीज दिया गया है, इस वेक्ति को बैंक ने बैठे बिठाय बना दिया खरब पती, सोचिए अगर आपके बैंक खाते में आचानक से करोर नहीं, अर्बो नहीं, बलकि खरबो रुपे आ जाएं, जी हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ है, लखी सराय जुले के बढ़हिया निवासी सुमन के साथ बैंक वाले सुमन पर इस कदर महरबान हो गया है कि बैठे बिठाय एक खरब पती बना दिया, रसल सुमन ने जब अपना बैंक अकाउंट चेक किया, तो उसके खाते में एक खरब 68 अरब 33 करोर 42 लाक 59,400 रुपे और 10 पैसे आगे, इस संबंध में बढ़हिया निवासी सुमन कुमार ने बताया है कि उनके का स्वामे तो किसका है, इसका भी विवरम मांगा है, मुहरम को लेकर पुलिस परशासन हुई सकत जारी किये गया, हिल्प लाइन नमबर, मुस्लिम समुदाय के लोगों का महतपुर्ण ते होरों में से एक मुहरम 9 अगस्त को मनाया चौने वाला है, मुहरम के मद्दे नज कर व्यापक इंदिजाम किये हैं, जुल अधिकारी डॉक्टर चौंदर श्रिकर सी और स्स्पी म.स धिल्लो ने बिते दिन पुलीस अधिकारियों को आसामाजी कता तो और अफवाफाइलाने वाले लोगों पर सकती सिरिपटने के निरदेश दिये हैं, साथ ही हेल्प लाइ सबसे अधिक जान गई हैं. सरकारो इस समय समय पर इसको लेकर लोगों को जागरूं कर रही है, लेकिंद फिर भी जान जाने की संख्या में कमी नहीं आ रही है. वही एक बार फिर ठनका की चपिट में आने से तीन लोगों की जान चली गई है जिनमें दो बच्चे और एक युवक की जान चली गई ताजमामला गया के बिलागन प्रखंट के काजवी फतेपुर गाउं की है जहां ठनका गिरने से तीन लोगों की जान चली गई है मृतकों में दो बच्चे समेत एक युवक शामिल हैं वही दो बच्चे घायल बताया जा रहे हैं बिजेपी जद्यों के बीच तनातणी को लेकर बोले राज़त सांसत बिहार के राजनिτιक सरगर्मी तेज है जहां बिजेपी और जद्यों में तनातणी की खबर लहरमाल रही है। कुर्सी की है चिंता आर्सेपी सिंग के इस्थिफ़े के बाद इस से बिहार में राजनेतिक सरगर्मी तेज हो गई है अगले दो तिनों में राज्य में चार महतपुर्ण दल जद्यू आरजेडी और हम और कॉंग्रेस की विधायकों की महतपुर्ण बैठक होने वाली है इस मौडल तो विकास का मौडल है बिहार के 32 लाख जनता ने हमें सपोर्ट किया है उनका मौडल क्या है या उन्हें बताना चाहिए वहीं बिते दिन चुराग पासवान ने नितेश कुमार को पल्चु राम भी कहा था वहीं बिहार के राजनतिक गल्यारों का मौजुदा हालत पर चर्चा जोडों पर है कहा तो ये भी जा रहा है कि जद्यू भाजपा का दामन छोड़ सकती है वहीं अब ख़वर ये भी आ रही है कि जद्यू भाजपा के राश्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नर्ड़ा के बया उन्हें यह बात सोचना चाहिए रसेपी सिंग ने नितेश कुमार पर किया कर अपलचवा रसेपी सिंग द्वारा जद्यू से इस्तिफा देने के बाद सियासी गल्यारों में पूरी तरह से उथल पुछल मची हुई है सभी राजनितिक पाठियों में हलचल सी मची हुई ह मयानों के बाद तेजी से एक दूसरे पर छोड़े जा रहे हैं जद्यू से इस्तिफा देने के बाद आर्सेपी सिंग भी जद्यू पर हमलावर हैं उन्होंने नितेश कुमार पाठी के राष्ट्र यद्वश ललन सी और उपेंदर कुश्पाहा पर हमला बोलते हुए कहा क लोग कहते हैं कि आर्सेपी नितेश की किरपा से मंत्री बने हैं मैं पूछता हूँ कि फिर आपको किसने सी एम बनाए अचल जी और अडवानी जी ने कम विधायक रहने के बाद भी आज कौन सत्ता भूग रहा है भारत को आखरी मैच जीताने के बाद कप्तान हार्दिक का भारत ने पाच मैचों की स्ट्रिंखला चार एक से जीत ली वही मैच के पोस्ट मैच पर्जेंटेशन में कप्तान हार्दिक पांटियों ने का कि अपने देश को नित्रीतू करने का मौका मिलना बहुत अच्छा असास है जाहिड है कि मैच जीतना मेरे लिए बहुत मायने जारी किये गए कोरोना रिपोर्ट के नुसार पिछले 24 घंटे में कोविट-19 के 16,166 नए मामले सामने आये हैं वहीं बिहार की बात करें तो यहां बीते दिन जारी किये गए पिछले 24 घंटों के आक रोके नुसार कोरोना संक्रुमन के मामले में बज़ोतरी हुई है जिसक 188 मरीज ठीक होकर घर भी वापस लोटे हैं बीते दिन हमारे दोड़ा पूछे गया सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाह में कॉमेंट सेक्शन में लिकर दिया था जिनों पूछे गया सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सलिम भाई इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है कि हालिया राजनितिक गती वीडियों को देखते हुए आपको क्या लगता है भाजपा और जद्यू का गठवंधन यही समाप्त हो जाएगा अपना जवाह में कॉमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताए आज के लिए बस इतना है बिहार की तमाम ख़बर के साथ अपजेट पूरेने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूज और साथ ही च्रेनल को सब्सक्राइब करना और मेल आइकन दवाना ना भूले धन्यवाद